हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आम की रबड़ी बनाने की रेसिपी। गर्मियों के सीज़न में आम बहुत आ रहे हैं, जितने आपको पसंद है वैसे आम सभी के फेवरेट होते हैं। तो आज इसके साथ कुछ नया ट्राई करते हैं। तो आज हम बनाएंगे मैंगो की रबड़ी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने गैस पे एक कढ़ाई को रखा है जो भारी तले की होनी चाहिए, जिससे हमारा दूध नीचे नहीं चिपकेगा और बनाने में आसानी रहेगी। यहाँ पे मैं ले रही हूँ फुल क्रीम दो लीटर दूध। इसे आप जब तक चलाइए जब तक कि उबाल ना आ जाए, इससे पहले आप ना छोड़ें, नहीं तो हमारा जो दूध है वो नीचे चिपक जाएगा और इसका जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। आप इसे कंटिन्यू चलाइए। 20 से 25 मिनट में हमारी जो दूध की थिकनेस है वो इस तरीके से हो गई है। 20 मिनट ज़्यादा से ज़्यादा आप इस तरीके से देख सकते हैं। अब मैं इस गैस को जो इस पर बन रहा है इस वाली कढ़ाई को साइड में रखूँगी इस तरीके से, और इस वाले गैस पे जिस पे मैंने <laughs> दूध को रखा था इसका फ्लेम थोड़ा हाई है। अब मैं बना रही हूँ उसमें डालने के लिए कैनिमल। कैनिमल हमें इसी तरीके का रखना है, ज़्यादा डार्क कलर का नहीं चाहिए। अगर आपसे ज़्यादा हो रहा है तो गैस का फ्लेम स्लो कर दे। अब मैं वापस से हाई फ्लेम वाले गैस पे इस कढ़ाई को रखूँगी, क्योंकि मैंने गैस को बंद कर रखा था क्योंकि उसमें उबाल नहीं आ रहा था, इसलिए अब मैं इस पर वापस रख रही हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। इस तरीके से हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे कैनिमल को, जिसे डालते इसका जो कलर है वो बिल्कुल रबड़ी जैसा हो जाएगा। बस मैं इसका ध्यान रखना है, इसका जो कलर है कैनिमल बनाते वक्त वो जलनी नहीं चाहिए, नहीं इसका जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। बस आप इसे लगातार चलाते रहिए। ये लगभग लगभग मिक्स हो चुकी है। अच्छे से मिक्स होने के बाद इसका जो कलर है वो इसी तरह का, आप डरे नहीं अगर आपसे एकदम से इसमें मिक्स नहीं होती, जैसे जैसे आप चलाएंगे, जैसे जैसे इसमें बॉयल आएंगे हमें रबड़ी में, वैसे वैसे ये मिक्स हो जाती है। बस इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, इसमें एक ख़ास ट्रिक है। अब हम इसमें डालेंगे दही। दही डालने से जो हमारी रबड़ी है उसमें दाने दाने हो जाएंगे। अगर हम इसके जगह जो सेट्रिक एसिड है वो भी इसमें डाल सकते हैं। बहुत से लोग नींबू सत बोलते हैं उसे, लेकिन उससे डालने से क्या होगा कि हमारा कलाकंद फटाफट से दूध को अलग और उसको अलग कर देंगे। तो इस तरीके से हमारा कलाकंद में दाने बहुत हो जाएंगे, इसलिए मैं इसमें डालूंगी अब एक बड़ा चम्मच दही। दही हमें यहाँ फ्रेश लेना है, मीठा दही इस्तेमाल में लाना है।
आप देख सकते हैं हमारी जो रबड़ी है वो बिल्कुल परफेक्ट है, तैयार है। मैंने दही डाल दिया है इसमें दो बड़े चम्मच, एक पहले डाल दिया, एक अब बड़ा चम्मच डाला, दो चम्मच हमारा दही हो गया इसमें। अब इस तरीके से देख सकते हैं दही डालने के बाद दही जो हमारी रबड़ी है वो किस तरीके से हो चुकी है। अब मैं इसे ठंडा होने के बाद इसमें डालूँगी इलायची। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। आप इसका कलर देख सकते हैं कि बिल्कुल रबड़ी जैसा लग रहा है कि हाँ ये रबड़ी बन के हमारी जो तैयार हुई। अब मैंने यहाँ बड़ी साइज़ के दो आम को कट करके रखा था, अब इसमें मिक्स कर दूँगी। आप चाहे जैसे आम को कट करें, चाहे जैसी क्वालिटी के आम इस्तेमाल करें, बस हमें इतना ही ध्यान रखना है आम का जो फ्लेवर है वो मीठा होना चाहिए, खट्टे आम का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।